नमस्कार, जर्मन सी की ये हिंदी में के पहले एपिसोड में आपका स्वागत है मैं केदार जाथव, मैं म्यूनिक जर्मनी में रहता हूँ और मैं सेमिकंडक्टर इंडस्ट्री में डिजाइन इंजिनियर हूँ पर मेरी असली पैशन है जर्मन सिखाना जर्मन महाशा का जो सबसे कठिन और हाईएस लेवल का सर्टिफिकेशन है गोईथे इंस्टिट्ट का C2 वो मैंने कंप्लीट किया है और पिछले चार वर्षों से मैं free of cost जर्मन सिखा रहा हूँ इस दोरान मैंने 44 बैचस में 1100 से जादा स्टूडन्स को जर्मन सिखाई है और उसमें से अनेक लोगों को गोईथे इंस्टिट की अनेक एक्जाम्स में 100% तक मार्क्स आये है अभी ये चैनल शुरू करने के पीछे मेरे दो उद्देश है सबसे पहला और सबसे इंपोर्टन्ट जिस जिसको भी मन से जर्मन सिखने की इच्छा है उसे free of cost जर्मन सीखनी मिलनी चाहिए ये मेरा लक्षे है आज कल जिसे जर्मन लैंग्वज अच्छी तरह से आती है उसके लिए बहुत सारी opportunities available है पर दुर्भाग्य से भारत में जर्मन सीखना इतना असान नहीं है जो अच्छे classes है उनकी fees हर level को 1000 रुपे और चोटे चोटे गावों में वो classes हैं भी नहीं दूसरी चीज़ जब हम जर्मन सीखते हैं हम अंग्रेजी में सीखते हैं और इसी के कारण बहुत सारे students को कटिना ही होती है और सच पूछे तो जर्मन और हिंदी में बहुत सारी समनताएं हैं हिंदी का मेरा मेरी मेरे जर्मन में हैं हिंदी का जो आधरार्थी बहुँचन है आप वो जर्मन में हैं इतना ही नहीं, जर्मन और हिंदी के जो verbs हैं, वो एक जैसे ही behave करते हैं, तो चलिए, आज हम हिंदी की मदद से सिर्फ 10 मिनिट में, कितना? सिर्फ 10 मिनिट में, छोटे-छोटे जर्मन sentences बनाना सीखेंगे, चले, करें शुरा, तो सबसे पहले हम सिर्फ 8 छोटे जर्मन सर्वन सीखेंगे, ठीक हैं? सबसे पहले मैं, मैं मतलब इश, इश, इनका उच्चार कैसे करना है हम next part में सीखेंगे, अभी आप सिर्फ यह याद रखिये तो चलेगे, मैं मतलब इश, तू मतलब दू, तू मतलब दू, ही, ही इंगलिश का मतलब एर, एर, शी, मतलब जी, और एस, एस, मतलब इट, जो इंगलिश का इट होता है, वो जर्मन में होता है, एस, ओके, एर, जी, एस, जब हमको हम बोलना है, हम, तब हम बोलेंगे, वी, वी, वीर, जब हमको बोलना है, तुम दोनो, तब हम बोलेंगे, इय, इय, और जब हमको way लो day बोलना है तो हम फिर से बोलेंगे zee अब आप बोलोगे हमने तो ze मतलब she सीखा है तो वो context based होता है जी मतलब she भी होता है और जी मतलब they भी होता है जिसे English में हमने पढ़ा है यू एर केदा अब बोलते हो तो आपको पता है एक ही बंदा है पर जब आप बोलते हो you are students तो आपको context से पता चलता है आप बहुत सारे है तो एक बार you एक वचनी था और एक बार you अनेक वचनी था वैसे ही जैसे जैसे आप आगे जाओगे context से आपको समझ में है जैसे हिंदी में भी होता है right मैं कल आउंगा तो आप समझ लेते हो कि वह कल is tomorrow और मैं कल आया था तो आप समझ लेते हो कि कल is yesterday even though बोथ हाद कल clear है सबको तो जी मतलब she be और जी मतलब दे भी और अभी मैं आपको और एक concept सिखाने वाला हो भी कि वह English में नहीं है पर German और Hindi में same है वो है आप देखो हिंदी में अमलता है तू और आप आदर से वो जो वो भी German में है और वो है capital Z capital Z is आप तो देखो मैं फिर से आपको ये फिर से करता हूँ थोड़ा English में से करता हूँ तो आपको आसानी होगी अगें आपको अभी के अभी वो याद रखने की ज़रूरत नहीं है यह सिर्फ हमको आगे लगने वाले हैं इसलिए हम कर रहे हैं चले कर इश आए दू यू एर जी एस ही शी इट वियर वी वियर वी यू आल जी छोटा जी अगें दे और capital Z मतलब उसके लिए English word नहीं है आप आदर से आप प्लियरे सबको यह सबसे important है अगर आपको चाहिए तो pause करके थोड़ा शांती से इस पर विचार करो क्योंकि इसके आगे एकदम simple है एकदम simple तो चलो हम फिर से हिंदी में आ जाते हैं हिंदी में आप verb कैसे conjugate करते हो तो देखो हम थोड़े से हिंदी verbs देखते हैं याद करो क कुछ हिंदी verbs कौन-कौन से हैं बागना खेलना दोडना आना जाना पीना खाना यह सारे वर्ब्स हैं इनमें common क्या है अगर आप सोचो तो common यह है सारे ना से end होते हैं खाना पीना आना जाना ना समझें तो हम क्या करते हैं चलो एक verb लेते हैं पीना पीना ओके तो पीना का ह आते हैं पी और फिर जब आपको बोलना है मैं पीता हूँ आई ड्रिंक तो आप क्या करते हो मैं पीता हूँ आपने ताहू लगा है समझें मैं पीता हूँ तुम पीते हो तुम पीते हो वह पीता है यह जो है मैं पीता हूँ तुम पीते हो वह पीता है इसको बोलते हैं तो हर बार ता ही लगाओगे अगर खाना है तो मैं खाता हूँ जाना है तो मैं जाता हूँ आना है तो मैं आता हूँ मैं है तो ता आएगा इसको बुलते हैं verb conjugation तो quickly revise करते हैं क्या कि हमने हर हिंदी verb ना से end हो रहा था खारा पीना आना जाना हमने ना को हटाया और एक स्टेम बनाया पी और फिर उसको मैं पीता हूँ तुम पीता हूँ हम पीते हैं चलाया अगर आपको basic हिंदी का verb conjugation clear है तो जर्मन आपको दो मिनिट में आ जाएगा जर्मन में कैसे सेम है देखते हैं जर्मन में भी हर वर्ब जो है 99.99% verbs in जर्मन end with EN कॉमन आना गेहन जाना लेरनन सीखना एसन खाना त्रिंकन पीना अगर आप देखो कि everything is ending with EN तो हम हिंदी की तरह ही करेंगे चलो हमने वहाँ पे पीना को पकड़ा था यहाँ पे त्रिंकन को पकड़ते हैं आ गया त्रिंकन अभी त्रिंकन है तो इसका स्टेम क्या बनेगा हिंदी में ना रिमू किया यहाँ क्या रिमू करोगे EN तो स्टेम बन गया त्रिंक जो जर्मन हिंदी में पी बना था यहाँ बन गया त्रिंक अभी आप क्या करोगे हिंदी में आपने क्या किया था याद करो मैं को ताहू लगाया था मैं पीता हूँ यहाँ पे आप इश को लगाओगे इ अगर आपको बोलना है मैं पीता हूँ तो आप बोलोगे इश त्रिंक जो आपका स्टेम है और लगाओगे में मैं है तो ता लगाता हूं वैसे ही जर्मन में इश है तो ई लगेगा कभी भी हम आएंगे उस पर अगर दू है तू है तो जर्मन में हिंदी में अपने क्या किया था तू पीता है यहां पर हम दू को लगाएंगे स्टी तुम पीते हो या फिर तू पीता है दू त्रिंक् अगर he, she, it है तो हम लगाएंगे t वह पीता है, air trinct त्रिंक्ट, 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 लियर है? अगर तुम दोनों पीते हो बोलना है, तुम दोनों तो बोलेंगे उसको भी t ही लगेगा, air का भी होगा t तो थोड़ा के quickly revise करते हैं इसके बाद बहुत आसन है, अगर आपको बोलना है वियर मतलब हम, या फिर जी मतलब दे, या capital जी आप तीनों cases में हम फिर से एन ही लगाएंगे मतलब हमने निकाला भी एन, डाला भी एन तो we are drinking, जी drinking, capital Z drinking हर बार drinking ही होगा, simple है हम पीते हैं, भी we are drinking ही है वे पीते हैं, भी जी drinking और आप पीते हो, जी drinking तो अगर आप फिर से quickly revise करेंगे तो क्या हुआ इश drinking, I drink, do drinks, you drink, air drink, he drinks, we are drinking, we drink और जी drinking, they drink clear है, एकदम simple है, तो इससे actually हमारे एक मंत्र ही बन जाता है वो मंत्र आप मेरे साथ बोलो, तो आपको भी आसानी हो रिडियो हो आप लो, चलो, यह मंत्र एक याद रखाना आपने, तो हो गया, बोलो मेरे साथ इश drinking, do drinks, air drink, air drink, we are drinking, जी-जी drinking simple है रहेट, अब इसके use करते हैं तो आपको इदन easy लगेगा अब देखो, German is like a, German कैसे है European language है तो सारी भारतिय भाशा है देखो, बहुत सारी जो है, उनमें क्या होता है, वर्ब हमेशे end में आता है मैं cricket खेलता हूँ, मी cricket खेलता हूँ, इसमें वर्ब कहा है, end में वैसे ही European भाशाओं में second position में होता है, जैसे English में I drink tea, मैं खुद Spanish और Italian भी सीखता हूँ, Spanish में होता है यो बेवोटे, second position पे वर्ब आएगा, वैसे ही German में भी second position पे वर्ब और बाकी सब जैसे English में I drink tea, वैसे German में क्या होगा, I को क्या बोलते है, इश और drink को क्या बोलते है, त्रिंकन, पर इश है तो त्रिंकन में से इन हटेगा, लगेगा क्या, इश, त्रिंकर, टी तो चलो, हम सब क्या करते हैं, कि पेपसी पी के देखते हैं, कि पेपसी क्यों पगरना कि पैसी का, आप हमको जर्बन वर्ब सीखने के ज़रुरत नहीं है, तो जैको, मैं पेपसी पीता हूँ, इश, त्रिंके, पेपसी, यू ड्रिंक पेपसी, इन हटेगा, एस्टी लगे दू ट्रिंक्स्ट पेपसी, वी ड्रिंक पेपसी, वी त्रिंकन पेपसी, वो लोग पेपसी पीते हैं, जी त्रिंकन पेपसी, पीजा खा लेते हैं, चलो, आई इट पीजा, इश एसर पीजा, या फिर हम क्या करते हैं अभी, कि हम क्रिकेट खेल लेते हैं, क्रिकेट कैसे है क्रिकट खेलना को बोलते हैं श्पीलन तो इश्पीलन तो उसका मूल्द है तू क्या बनेगा श्पील श्पील है इश है तो ई दू है तो ईस टी आई पले इश्पीलर क्रिकेट यूपले क्रिकेट दू श्पील में we play cricket विए एक दम सिंपल रहे एक बार आको मंत्र आ गया तो एकदम सिंपल हिंद्ध में यान करो जैसे हमनें हिंदी में किया तक्या किया दिखा और पकड़ो उसको उसमें से ना हटाओ और मैं है तो ताभू तूम हो तो ते हो सब लगाओ फीदा है तो मैं मैं पीता हूँ खाना है मैं न गर्मन में भी वह करो दिखा वर्ब पकड़ो इन को रिमूव करो स्टेम बनाओ इस है तो यह लगाओ दू है तो इस्टी लगाओ विया है तो इन लगाओ सिंपल है अभी कैसे है कि हर भाशा में कुछ लोग ऐसे होते हैं या कुछ चीज़े ऐसी होती है जो रूल्स फॉलो नहीं करती है जिनको बोलते हैं इर्रेगुलर वर्ब्स इसमें भी ऐसे कुछ वर्ब्स हैं जो यह मानते नहीं पर वो जैसे जैसे हम आगे जाएंगे तब हम रहेंगे हम यह रेगुलर रूल सीखेंगे और अभी जो दिखें उसको हम यह रूल करते जाएंगे क्लियर है सबको अभी मैं आपको एक ट्रिक देता हूँ आप सबको स्क्रीन पे 30 वर्ब दिख रहे होंगे यह जो 30 वर्ब्स हैं यह आपके day-to-day life में लगने वाले सबसे important 30 वर्ब्स हैं जैसे comment आना गेहन जाना लेरनन पढ़ना एसन खाना त्रिंकन पीना आपको क्या करना है यह वर्ब्स से हर रोज आपको सिर्फ पांच-पांच सेंटेंस बनाने हैं कितने पांच जो मैंने बोला जो कोई जो कोई ध्यान से सुनो जो कोई हर रोज सिर्फ पांच सेंटेंस बनाएगा तीन मैने में वो फाड़ फाड़ जर्मन बोलने लगेगा अभी important चीज़ क्या है रोज consistency is important देखो जैसे जैसे हम आगे जाएंगे sentence complex बनाते जाएंगे पर सिर्फ आप एक notebook लो हर रोज पांच नहीं sentence लिखते जाओ आपका हो गया अभी कैसे है अभी आपका problem क्या है तोड़ा limitation क्या है तो अभी हमको सिर्फ इश डू एरस जी सर्वनाम आते हैं और गेहन comment आता है तो अभी आप क्या करोगे जो part नहीं आता है वो English में लिखो कोई problem नहीं I go to office इश गेह to office I come from office इश कॉमा from office कोई बात नहीं अभी के लिए to from English में लिखो बात में कहा है जब आपने to और from सीख लिए आ गया आपको right पर अभी important क्या है हर रोज पांच sentence बनाओ और इतने सारे sentences हैं कि जिनमें बाकी के word लगते भी नहीं मैं आपको अभी इतने सारे sentence बता सकता हूं कि जिसमें डाइरेक्ट 100% करेक्ट जर्मन कर सकते हो इश सब पीज़ा 100% करेक्ट जर्मन सेंटेंस आपको आता है इश ट्रिंकर्टे 100% करेक्ट है क्लियर है सबको तो आपको क्या करना है जैसे मैंने बोला वो screen अगर आपको चाहिए उसको pause कर लो और वो 30 verbs आपके notebook में लिख लो और फिर हर रोज उसके पांच-पांच sentence बनाओ अभी मैं हर वर्ब बोलने में अगे का सीख सकते हैं next classes में ठीक है तो आपको क्या करना है जैसे मैंने बोला पकड़ो वर्ब इन हटाओ इश के दू के rsg के forms बनाओ क्लियर है अभी जैसे मैंने बोला कि simple simple sentences बनाओ मैं थोड़े examples लेके बताता हम आपको कि 100% करेक्ट जर्मन sentences सुनो तुक धान से आई लर्न हिंदी इश लर्न हिंदी 100% करेक्ट आई प्ले क्रिकेट इश पील क्रिकेट आई ड्रिंक टी इश ट्रिंक टे क्लियर है सबको वैसे ही हम वी से बना सकते हैं वी इट पीज़ा वियर एसेन पीज़ा वी ड्रिंक पेपसी वियर ट्रिंकन पेपसी वी लर्न हिंदी वियर लर्न हिंदी वी प्ले क्रिकेट वियर श्पीलन क्रिकेट जब तक आप नए हो इश और वियर फॉर्म बनाओ क्योंकि वो easy है E और E N दिमाग के लिए easy है जैसे जैसे पहले दो, तीन, चार दिन इश और वियर के 5-5 sentence बनाते जाओ जैसे जैसे आगे जाओगे Do, R, S, Z के बनाते जाओगे उसी टाइम आप next concept भी सीखते जाओगे तो आपके लिए वो आसान होता जाएगा तो अभी सबको clear है Everybody knows how to make small German sentences देखो, हमने सिर्फ 10 मिनिट में small, small German sentence बनाना सीखा है तो आगया सबको confidence कि आप छोटे-छोटे German sentences बना सकते हो हर कोई 5 sentence जर्मन में हर रोज बनाएगा Simple है न? ऐसे ही हम हर बार German में नए-नए concept अब Hindi concepts का सहारा लेते हैं वे सीखते जाएंगे Already मैंने 9 वीडियोज अपलोड किये हैं I have uploaded 9 वीडियोज उसकी link आपको description में इस वीडियो के मिल जाएगी वैसे ही मैं हर हफते नए-नए वीडियोज अपलोड करते जाऊंगा तो इसलिए मेरे आप सबसे request है कि आप मेरे इस channel को subscribe कीजिए like कीजिए और आपके जो कोई दोस्त ये सीखना चाते हैं जर्मन उनके साथ ये share कीजिए और आपके कुछ भी doubts हो अगर आपको इसमें कुछ भी problems हो आप comment section में लिखिए मैं वो doubts solve करने की पूरी कोशिश करूंगा नेक्सट पार्ट में हम सीखेंगे जर्मन alphabets तो मिलते हैं नेक्सट पार्ट में जर्मन सीखें हिंदी में धन्यवाद